चलिए देखिए बच्चों, आज स्टार्ट कर रहे हैं हम नया टॉपिक जो हमारा अध्याय दस है। अध्याय दस का नाम सब लोग जानते हैं आप लोग, क्या है? त्रिकोणमिति का अनुप्रयोग। क्या है नाम? आवाज नहीं आई, जोर से बोलिए। हाँ, तो आज हमारा टॉपिक है त्रिकोणमितीय का अनुप्रयोग। देखो अभी तक जो है हम लोग अभी तक त्रिकोणमिति पढ़े हैं कि त्रिकोणमिति क्या होती है, और आज हम इसका त्रिकोणमिति का यूज पढ़ने जा रहे हैं। अनुप्रयोग मतलब इसका हम इस्तेमाल पढ़ने जा रहे हैं कि त्रिकोणमिति को अपने जीवन में किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। तो त्रिकोणमिति को पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको दो चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। ये तो आप जानते ही हैं, बताइए ये क्या दिखाई दे रही है आपको? आंख दिखाई दे रही है, ठीक है ना। और ये जो आंख से सीधा जो तल जाता है बेटा, सीधी रेखा जाती है, इसे बोलते हैं क्षैतिज रेखा। क्या बोलते हैं इसे? क्या कहते हैं इसे? अब दो परिस्थितियां हैं, या तो आप इस आंख से ऊपर देख सकते हैं, तो ये जो ऊपर की ओर रेखा जा रही है इसे बोलते हैं कौन सी रेखा बोलो? पढ़ाया था आपको, कौन सी रेखा? अब आप यदि ऊपर देख रहे हैं तो आपका जो कोण होता है इसे कौन सा कोण बोलते हैं बोलिए? हाँ, तो इसे हम कौन सा कोण बोलते हैं? और अगर यदि आप दृष्टि रेखा आपकी क्षैतिज से नीचे जाएगी तो ये कोण कौन सा कहलाएगा? ठीक है, तो आपको ये दो शब्दों पर ध्यान देना है। ये दो शब्द आपको ऐसे ही मिलेंगे, उन्नयन कोण और अवनमन कोण। ठीक है, अच्छा एक चीज और जान लीजिएगा इस चैप्टर में, ये ऐसा कोण आपको कई बार आपके पास मिलेगा। तो ये दो समांतर रेखाएं हैं, इनके बीच में बनने वाले कोण ये कहलाते हैं एकांतर युग्म के कोण। क्या कहलाते हैं? अब मुझे बताइए कि क्या ये एकांतर युग्म के कोण बराबर होते हैं कि नहीं होते हैं? तो अगर नीचे x बना है तो ऊपर भी क्या बनेगा? समझ में आ गया? तो एकांतर युग्म के कोण जो होते हैं दोनों आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं। अब आइए चैप्टर की शुरुआत करते हैं। पहला चैप्टर पढ़ता हूं मैं। पहला क्वेश्चन है, सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि पर लगे हुए सीधे लगे खंबे के शिखर से बंधी हुई है। यदि भूमि स्तर के साथ डोर के साथ बनाया गया कोण 30 डिग्री का है तो खंबे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए आपके पास क्या दिया गया है कि आपको दिया गया है कि क्वेश्चन नंबर वन में एक आपके पास खंबा है, बोलिए हाँ या ना?
और ये खंबे से ऊपर वाले सिरे से एक डोर कसी हुई है और ये जो डोर है ये कितने डिग्री कोण पर है? थर्टी डिग्री कोण पर है, ठीक है ना। आपको ऊंचाई ज्ञात करनी है यानी कि एच, क्या ज्ञात करनी है? एच ऊंचाई। और ये कितने मीटर दी गई है? अब जरा देखिए ये समकोण त्रिभुज बन रहा कि नहीं बन रहा है। अब ये समकोण त्रिभुज है, आपका कोण तीस डिग्री है, इसका नाम दे दीजिए ए बी सी। तो बताइए इस कोण के लिए जो आपका एच है, ये भुजा ए बी, ए बी क्या दिख रही है आपको? लंब दिख रही कि आधार दिख रही है? बिल्कुल सही। ए बी क्या है और ये ए सी क्या है बेटा? हाँ, ए सी आपको दी है कर्ण, है ना। तो बताइए लंब और कर्ण में जो रिलेशन देता है उसको क्या बोलते हैं? हाँ, तो यहाँ पर किससे हल होगा? साइन थीटा। साइन थीटा बराबर लंब बटे, तो लंब है ए बी और कर्ण कितना है? ए सी। साइन थीटा कितने डिग्री बोलो? क्योंकि कोण यहाँ पे तीस दिया हुआ है। ए बी का मान कितना है? एच। ए बी का मान कितना है और ए सी का मान कितना है? बीस। कितना हो गया? बीस। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो साइन थर्टी बराबर one by two equal to H upon कितना हो गया? ट्वेंटी। तो एच बराबर बीस ऊपर जाएगा, दो नीचे रहेगा, बोलो कैंसिल हो गया कितने मीटर? मतलब यहाँ जो पिलर है, खंबा है, मीनार है, जो भी कह लो, इसकी ऊंचाई कितने मीटर है? तो लिखना पड़ेगा उत्तर में खंभे की ऊंचाई बराबर कितने मीटर? दस मीटर। इस प्रकार से ये उत्तर आपको मिल जाएगा। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? चलिए नोट करिए। सबसे पहला सवाल, इसको नोट करें। तो बच्चों यहाँ पर आपको देख के पहचानना पड़ेगा कि क्या दिया है। जैसे इस सवाल में आपको जो है कर्ण दिया था और लंब पूछा गया था, तो देखा आपने पहचाना कि कर्ण और लंब के बीच में कौन रिलेशन देता है। तो कर्ण और लंब के बीच में आपको कौन रिलेशन देता है? Sine theta. तो आपने साइन थीटा का प्रयोग किया क्योंकि साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे कर्ण। दूसरा सवाल बच्चों बहुत ही अच्छा है। आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरीके से मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ तीस अंश का कोण बना लेता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पर पेड़ का शिखर जमीन को छूता है आठ मीटर है। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए कुछ इस तरीके से इसका चित्र बनेगा, इसका डायग्राम बनेगा। सवाल क्रमांक दो। देखिए आपके पास में एक पेड़ था, ये जमीन पे स्थिति ये थी, ये पेड़ था, इसका नाम ए ले लें। पहले ये बड़ा था ये पेड़ इस तरीके से ऊपर की ओर, समझ रहे हैं? ये पेड़ यहाँ तक था, ऊपर तक, ठीक है? ये पॉइंट सी ले लें आप। फिर आंधी आई तो आंधी आने से पेड़ जो है यहाँ से टूट गया, पेड़ यहाँ से टूट गया। और टूट करके बेटा ये जो बीसी का हिस्सा है, ये बीसी का हिस्सा बेटा ये यहाँ पे गिर गया। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो ऊपर था और ऊपर से कहाँ गिर गया? नीचे गिर गया। ये लीजिए, और इस वाले हिस्से का नाम आप एम ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। तो कह रहा है कि आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरीके से मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ तीस अंश का कोण बनाता है। तो ये बेटा जो पेड़ का शिखर था, जो किसी समय सी था, ये आकर के जमीन में बोलो कितने अंश का कोण बना रहा है? तीस अंश का कोण बना रहा है। बहुत बढ़िया, ठीक है ना। अच्छा ये मान लो कि अगर ये लंबाई x है तो ये भी कितनी होगी? क्योंकि जितना ऊपर था वही तो नीचे आके गिरा है, हाँ या ना? तो ये अब कह रहा है कि पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहाँ पर पेड़ का शिखर जमीन को छूता है आठ मीटर है। बेटा यानी कि यहाँ ये जो दूरी है, पेड़ का जो लास्ट का बिंदु है, इसकी दूरी कितने मीटर है? आठ मीटर। अब मुझे ये बताओ कि इस 30 डिग्री कोण के लिए आपसे क्या पूछ रहा है? आपसे पूछ रहा है बी एम। क्या पूछ रहा है बेटा? और दिया क्या है? ए एम। दिया क्या है? और कोण कितना दिया है? 30 डिग्री। कोण कितना दिया है? अब ये बताओ 30 डिग्री के लिए ए एम क्या है? कर्ण है, लंब है कि आधार है? बोलो जल्दी से। आधार है। ए एम क्या है? क्योंकि कोण से जो छू के जाता है उसको हम आधार बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? आधार। तो ये हो गया आधार, है ना। और ये सम्मुख भुजा है ए बी, ये तो हो जाएगी लंब, हो जाएगी नहीं हो जाएगी? और बी एम क्या है बोलो इसके लिए? कर्ण है। आपको पेड़ की कुल ऊंचाई चाहिए तो आपको कर्ण निकालना है। बोलो निकालना कि नहीं निकालना? अगर आपको पेड़ की कुल ऊंचाई चाहिए है तो आपको कर्ण भी चाहिए पड़ेगा और लंब भी चाहिए पड़ेगा, दोनों आपको चाहने पड़ेंगे। बोलिए यस की नो? और आपके पास ए बी क्या है यहाँ पे? लंब है। बोलिए यस की नो? तो सबसे पहले आप ए बी निकाल लेते हैं। क्या निकाल लेते हैं? ए बी, है ना। तो ए बी निकालने के लिए बताओ, देखो दिया क्या है? कोण दिया है और आपको ए एम दिया है। ए एम कितने मीटर है? आठ मीटर, यानी आधार दिया है। तो बताओ आपको लंब निकालना है, क्या लगाऊँ? साइन थीटा, कॉस थीटा या टेन थीटा? हैं? जोर से बोलो। अरे ए बी क्या है? ए बी लंब है ना, बोलो हाँ या ना। तो लंब निकालना है और आधार दिया है, तो लंब और आधार में रिलेशनशिप, रिश्तेदारी कौन देता है? टेन थीटा। तो आप लगाओगे टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। कहो हाँ या ना? तो टेन थीटा कितने डिग्री है? Thirty degree. लंब कितना है? ए बी। और आधार कितना है? आठ। बोलो है कि नहीं है? तो टेन थर्टी का मान सबको याद है? One upon under root three बराबर ए बी बटे आठ। तो ए बी का मान ज्ञात कर लें, कितना हो जाएगा ए बी का मान? आठ बटे रूट थ्री, आठ बटे रूट थ्री। मैम ये दरवाजा लगा दीजिए, आठ बटे रूट थ्री। तो ए बी का ये जो मान आएगा, A B equals to eight upon root three. ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ये ए बी की वैल्यू आ गई, किसकी वैल्यू आ गई? लंब की वैल्यू। क्लियर है? अब आपको निकालना है एक्स। क्या निकालना है? एक्स, क्योंकि कुल जो लंबाई पेड़ की निकलेगी वो निकलेगी यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब ए से लेके सी तक। कहिए यस की नो? हाँ, तो ए सी निकालने के लिए हमें ए बी चाहिए है और बाद में बी सी चाहिए है। तो बी सी कितना है? एक्स है, तो ये एक्स है और ये ए बी तो निकाल चुके। तो एक्स निकालने के लिए हमें क्या दिया है? आधार दिया है और कर्ण निकालना है, क्योंकि ए एम हमारा क्या है? आधार है। ए एम क्या है? आधार है। ए एम हमारा आधार है। देख लो यहाँ पे जो ए एम है, ए एम हमारा आधार है और एक्स हमारा क्या है? कर्ण। बताओ कौन सा थीटा लगाऊं? बोलो, नहीं पता किसी को? किसी ने याद नहीं करे हैं त्रिकोणमिति के सूत्र? हाँ, हमारे पास आधार दिया है और हमें कर्ण निकालना है, तो कर्ण निकालने के लिए कौन सा सूत्र लगेगा बताइए? आधार बटे कर्ण। क्या होता है ये? Cos theta. क्या होता है? Cos theta. तो हम लगाएंगे कॉस थीटा बराबर आधार बटे कितना? कर्ण। तो कॉस कितने डिग्री? Thirty degree. आधार कितना है? आठ। कर्ण कितना है? एक्स, पता नहीं है कर्ण। कॉस थर्टी की वैल्यू याद है किसी को कितनी होती है? हाँ, कॉस थर्टी कितना होता है? Root three upon two equal to eight upon x. Clear? तो root three x equal to कितना हो गया? सिक्सटीन। आठ गुणे दो कितना हो गया? सोलह। So x equal to sixteen by root three. आ गया समझ में? तो एक्स का मान आ गया। बोलो यस की नो? अब पेड़ की लंबाई बराबर होगी A B plus B C, क्योंकि ए बी नीचे का हिस्सा और बी सी ऊपर का। दिख रहा कि नहीं दिख रहा है? देखो पेड़ की तुल लंबाई नीचे वाला ए बी हो जाएगा और ऊपर वाला ये हो जाएगा बी सी, हाँ या ना? तो पेड़ की लंबाई बराबर ए बी प्लस कितना? बी सी तो ए बी की वैल्यू कितनी आई है? आठ बटे रूट तीन। और बी सी यानी कि एक्स बी सी यानी कि एक्स देख लो बी सी कितना था? एक्स था ना? एक्स कितना आया है? सोलह बटे रूट तीन। एलसीएम कितना आएगा? रूट थ्री। रूट थ्री आ गया एलसीएम। रूट थ्री में रूट थ्री का भाग दोगे एक एक में आठ का गुणा करोगे आठ एकम आठ, और रूट थ्री में रूट थ्री का भाग दिया एक एक गुणे सोलह सोलह तो सोलह प्लस आठ कितना हो गया? चौबीस। तो उत्तर आया चौबीस बटे रूट थ्री मीटर। अब इसको थोड़ा सॉल्व कर सकते हो आप। चौबीस बटे रूट थ्री को क्या है कुल लंबाई? ए सी पेड़ की कुल लंबाई ए सी बराबर चौबीस बटे रूट थ्री। क्या कर सकते हैं? परिमेयीकरण। तो रूट थ्री का ऊपर और रूट थ्री का तो ऊपर बन गया चौबीस रूट थ्री और नीचे रूट थ्री गुणे रूट थ्री कितना? थ्री। तीन से कितने बार? आठ बार। तो आंसर आ गया एट रूट थ्री मीटर। तो पेड़ की लंबाई जो होगी, पेड़ की लंबाई बराबर एट रूट थ्री मीटर। कहीं समझ में आया कि नहीं आया? तो पेड़ की कुल लंबाई बराबर eight root three metre. Any problem? तो ये देखिए इस तरीके से पेड़ की जो कुल लंबाई होगी कितनी आ रही है हमारे पास में? एट रूट थ्री मीटर, बिल्कुल सही है। कोई दिक्कत? बन जाएगा ना? चलिए तो इसको नोट करिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर टू लगाइए अपनी कॉपी में। देखिए सभी बच्चे सवाल क्रमांक तीन। एक ठेकेदार बच्चों के खेलने के लिए एक पार्क में दो फिसल पट्टी लगाना चाहता है, एक पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए। वह एक ऐसी फिसल पट्टी लगाना चाहता है जिसका शिखर एक दशमलव पाँच मीटर यानी डेढ़ मीटर की ऊंचाई पर हो और वह भूमि के साथ तीस अंश के कोण पर झुका हुआ हो, जबकि इसमें अधिक उम्र के बच्चों के लिए वह तीन मीटर ऊंचाई की एक अधिक ढाल पर फिसल पट्टी बनाना चाहता है जो भूमि के साथ साठ अंश कोण पर झुकी हुई हो। तो बताइए प्रत्येक स्थिति में फिसल पट्टी की लंबाई कितनी होगी। देखो डेढ़ मीटर वाली तीस डिग्री के कोण पर है और तीन मीटर वाली साठ डिग्री के कोण पर है। आपको कह रहा फिसल पट्टी की लंबाई बताइए। चलिए करते हैं। तो सवाल क्रमांक तीन शुरू हो चुका है हमारा। दो फिसल पट्टी बना लीजिए, एक छोटी रहेगी छोटे बच्चे वाली। कितने मीटर की फिसल पट्टी है? पंद्रह की नहीं है, वन पॉइंट फाइव मीटर की फिसल पट्टी है। ठीक है, तो 1.5 मीटर की फिसल पट्टी है। ये कितने डिग्री पे कोण है इसका? तीस पे। छोटे बच्चे हैं पाँच साल से, ठीक है ना। और दूसरी फिसल पट्टी बड़ी वाली है, इसमें जो इसमें जो ऊंचाई है वो कितने मीटर है बोलो? तीन मीटर। और इसका ढाल कितना है? हाँ बड़े बच्चे समझदार हो जाते हैं। अब यहाँ पर तुम अपने तीन साल के छोटे भैया को धर दोगे तो पता चला वो अंडा जैसे घूमते हुए नीचे आ जाए, खिसलने की बजाय। समझ गए ना? क्लियर है? तो इसलिए उनके लिए छोटी खिसल पट्टी रहती है। समझ गए? अब कह रहा है भैया इसकी भी लंबाई ज्ञात करो और इसकी भी लंबाई। तो एक का नाम ले लो ए बी सी और दूसरे का नाम पी क्यू आर। अब मुझे ये पहचानो बस कि इस तीस अंश के लिए ये चीज एक दशमलव पांच क्या है, लंब है, आधार है कि कर्ण है? बस बहुत अच्छा पहचान लिए। और ज्ञात क्या करना है बेटा? हाँ, तो ये बताओ लंब और कर्ण में रिश्तेदारी कौन देता है? साइन थीटा। कौन देता है? Sine theta. तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, आप नहीं लिखेंगे हम लिखेंगे, त्रिभुज ए बी सी में साइन थर्टी बराबर लंब बटे कर्ण। बोलो लंब कितना है? ए बी। कर्ण कितना है? ए सी। लंब कितना है? ए बी। और कर्ण कितना है? ए सी। और ए बी का वैल्यू बोलो कितना है? 1.5। और ए सी की वैल्यू पता नहीं है, वही तो पता करनी है। चलो साइन थर्टी की वैल्यू बोलो कितनी होती है? इक्वल टू 1.5 अपॉन में कितना, तो ए सी क्रॉस मल्टीप्लाई तिर्यक गुणा हो जाएगा, तो एक दशमलव पाँच गुणे कितना बन गया? दो बन गया। बोलो कितने मीटर? तीन मीटर। मतलब बच्चों वाली खिसल पट्टी की कितनी लंबाई है? तीन मीटर। पहला उत्तर आ गया। चलिए दूसरा उत्तर करते हैं। यहां पर बताइए साठ अंश के कोण के लिए ये पी क्यू क्या है? लंब है। और ज्ञात क्या करना है? पी आर। पी आर क्या है? तो कौन सी रिश्तेदारी लगेगी? साइन थीटा की रिश्तेदारी होती है लंब में कर्ण में, क्या होती है? लंब बटे, हाँ होती कि नहीं होती? साइन कितने डिग्री दिया है और लंब का मान कितना है? अरे क्या बोल रही हो, लंब का मान कितना है? थ्री। और कर्ण का मान कितना है? पी आर। कितना है कर्ण का मान? पक्की बात। साइन सिक्सटी की वैल्यू बोलो, अंडर रूट थ्री अपॉन बराबर तीन बटे कितना, तिर्यक गुणा कर दो, तिर्यक गुणा कर दोगे तो ऊपर हो जाएगा पी आर रूट थ्री और नीचे इधर तीन दूनी छः, तो पी आर बराबर छः अपॉन कितना रूट। अब क्या करेंगे? परिमेयीकरण, मतलब रूट थ्री का ऊपर और रूट थ्री का, तो ऊपर बन गया छः रूट थ्री और नीचे कितना हो गया तीन से कै बार कैंसिल, तो आंसर कितने मीटर? दो रूट थ्री मीटर। तो दोनों खिसल पट्टी की लंबाई आ चुकी है, एक की लंबाई आई है तीन और एक की आई है दो रूट तीन। देखते हैं तो एक की लंबाई आनी चाहिए तीन मीटर, बिल्कुल सही, और दूसरे की लंबाई कितनी? टू रूट थ्री, ये भी बिल्कुल सही। नोट कर लें इसको।
देखिए अगला क्वेश्चन फोर मैं आपको करवा रहा हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है? भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी है, दूरी पर है। तो देखिए भूमि का एक बिंदु ले लीजिए, ये हमने सबसे पहले बना ली कोई जमीन, ये हमने भूमि का एक बिंदु ले लिया और ये एक मीनार है बेटा, और ये मीनार का पाद बिंदु यानी कि मीनार का फुट कितने मीटर की दूरी पर है? 30 मीटर की 20 मीटर? 30 मीटर की दूरी पर है। ये मीनार का जो बिंदु है ये 30 मीटर की दूरी पर है। मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, मतलब मीनार के शिखर को देखा जा रहा है। ये मीनार का शिखर है, शिखर को इंग्लिश में टॉप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टॉप। तो बेटा टॉप का जो बिंदु है, उन्नयन कोण है, यहां से देखा जा रहा है, तो उन्नयन कोण कितने डिग्री है बोलो? 30 डिग्री है। तो मतलब ये वाला कोण कितने डिग्री है? 30 डिग्री, क्योंकि उन्नयन कोण कहाँ बनता है? क्षैतिज से ऊपर देखने पर। तो ये हो गया क्षैतिज, ये वाली रेखा क्या हो गई? क्षैतिज। बोलो हुई कि नहीं हुई? और ये हो गई दृष्टि रेखा, तो ये उन्नयन कोण हो गया। क्या पूछा जा रहा है? मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो ऊंचाई बोलो क्या होगी? टी एफ। क्या है ऊंचाई? ऊंचाई को एच मान लो। क्या मान लो ऊंचाई को? एच। बोलो कोण दिया है कि नहीं दिया? इस कोण के लिए ये जो पॉइंट है इसको ए ले लो। ए से लेके एफ क्या है बताओ यहाँ पे? ए एफ किसका काम करेगा? हाँ, ए एफ किसका काम करेगा? आधार का। और आपको क्या निकालना है? लंब निकालना है। क्या निकालना है? तो आधार और लंब का सूत्र कौन सा होता है? हाँ, टेन थीटा। क्या होता है? तो लिखेंगे समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए एफ टी में क्या है? समकोण त्रिभुज ए एफ टी में tan theta tan thirty degree बराबर tan thirty degree equal to लंब बटे आधार। बोलो लंब कौन है? लंब कौन है? और आधार कौन है? आधार कौन है? हाँ, टेन थर्टी का मान कितने डिग्री है? One by root three, one upon T F का मान कितना है? एच। और ए एफ का मान कितना है? तो क्रॉस मल्टीप्लाई यानी तिर्यक गुणा कर लो, तो यहां से आ जाएगा कितना? Thirty equal to root three H. बोलिए यस की no? Thirty equal to root three एच क्लियर की नॉट क्लियर? तो h equals to thirty upon कितना हो गया? अंडर रूट थ्री। यस की no? H equal to thirty by root three, तो h equal to thirty upon root three, तो रूट थ्री का मल्टीप्लाई ऊपर और रूट थ्री का मल्टीप्लाई नीचे, तो ऊपर बन गया थर्टी रूट थ्री और नीचे root three into root three कितना हो गया? थ्री। बोलो कैंसिल हो गया कि नहीं हुआ? तो आंसर कितना आ गया बेटा? टेन रूट थ्री। तो एच कितना आ गया बोलिए? टेन रूट थ्री मीटर। ठीक है बेटा कि नहीं है? एच इक्वल टू कितना आ गया बोलिए? टेन रूट थ्री मीटर। तो मीनार की ऊंचाई कितनी होगी? टेन रूट थ्री मीटर। चलिए देखिए बिल्कुल सही आंसर आ रहा है टेन रूट थ्री। कोई दिक्कत? नोट करें इसको। देखिए अगला क्वेश्चन है, भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। कितने मीटर की ऊंचाई पर पतंग उड़ रही है? पतंग से लगी हुई डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बाँध दिया गया है। भूमि के साथ झुकाव कितने अंश है? 60 अंश है। यह मानकर कि डोरी में कोई ढील नहीं है, डोरी की लंबाई ज्ञात कीजिए। बहुत ही सरल सवाल। देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे, चित्र बनाएँगे तो क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। ये आपकी जमीन हो गई, बोलिए हाँ। जमीन से एक 60 अंश पर जो है एक पतंग उड़ रही है। कितने अंश पर? हाँ, और कितनी ऊंचाई है? 60 मीटर की ऊंचाई पर। कितने मीटर की ऊंचाई पर? ऊंचाई हमेशा जमीन से नापी जाती है। ये देखिए, ये 60 मीटर की ऊंचाई पर ये पतंग उड़ रही है। मतलब यहाँ से लेके ये जो ऊंचाई है ये कितने मीटर है? और आपको तो ये पॉइंट ले लो ए, ये ले लीजिए बी, ये ले लीजिए सी वाला पॉइंट। और आपको डोरी की लंबाई ज्ञात करनी है। क्या ज्ञात करनी है? तो डोरी यही होगी कि नहीं होगी बोलो? तो चलिए बताइए, आपको दिया क्या है इस कोण के लिए? ये जो बीसी है ये क्या है बोलो? लंब है। और ज्ञात क्या करना है? तो क्या लगाऊँ बोलो? त्रिभुज ए बी सी में क्या लगाऊँ? साइन थीटा बराबर होता है लंब बटे, होता है कि ना होता? तो यहाँ पे साइन थीटा की जगह कौन आ रहा? 60 डिग्री। लंब कितने मीटर है बोलो? 60 मीटर। और कर्ण कितना है? साइन 60 का मान कितना होता है बोलो? Root three upon two equal to sixty बटे कितना? एक्स। एक्स यहाँ चला जाएगा तो बन जाएगा रूट थ्री एक्स, और यहाँ साठ गुणे दो हो गया एक सौ बीस, हुआ कि नहीं हुआ? तो रूट थ्री एक्स बराबर कितना हो गया एक सौ, तो एक्स बराबर एक सौ बीस बटे कितना? तो रेशनलाइज कर दो, यानी परिमेयीकरण कर दो, रूट थ्री का ऊपर और रूट थ्री का नीचे, हुआ कि नहीं हुआ? तो रूट थ्री का ऊपर किया, रूट थ्री का नीचे कर दिया, तो ऊपर बेटा आपके पास बन गया 120 रूट थ्री। क्या बन गया?
और नीचे रूट थ्री गुणे रूट थ्री कितना? थ्री से कट गया कितने बार? चालीस बार। कितने बार? चालीस बार। तो आंसर डोरी की लंबाई कितने मीटर? चालीस रूट थ्री मीटर। क्लियर कि नॉट क्लियर? देखते हैं सही उत्तर है कि गलत है। बिल्कुल सही है, चालीस रूट थ्री। बनेंगे सवाल ऐसे आपसे। चलिए तो इसको नोट करिए, फिर अगला सवाल करते हैं। देखिए बच्चों, अभी तक जो है, अभी तक आपके पास में जो सवाल था वो एक कोण वाले थे। अब थोड़े से कठिन सवाल आ रहे हैं जो दो कोण वाले हैं। देखिएगा क्वेश्चन नंबर छह देखिए क्या कह रहा है, एक दशमलव पांच मीटर का लंबा एक लड़का तीस मीटर ऊंचे एक भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। तो देखिए यहाँ पे डायग्राम कैसे बनेगा आपके पास में, अच्छे से समझिए किस तरीके से करेंगे इस सवाल को हम। ये बेटा मान लीजिए जमीन है और ये एक लड़का है, ठीक है, तो जी फॉर ग्राउंड यानी कि जमीन और बी फॉर बॉय, ये लड़का है। इस लड़के की लंबाई कितने मीटर है बच्चों? 1.5 मीटर। 1.5 मीटर का एक लड़का है जो कि 30 मीटर ऊंचे भवन से कुछ दूरी पर खड़ा हुआ है। तो बेटा यहाँ पे हमने भवन बना लिया, ये देखिए ये भवन बन चुका है, ठीक है ना, और ये भवन का टॉप है। क्या है भवन का? और ये कितने मीटर का है बेटा? 30 मीटर का। और ये निचला हिस्सा बेटा, इसका नाम कुछ भी ले लो आप, एम ले लो। क्या ले लो इसका नाम? एम ले लो। अब बेटा ये बच्चा है तो डेफिनेटली इसकी आंख यहाँ पे होगी, तो ये बन जाएगा इसका क्षैतिज बन जाएगा। क्या बन जाएगा? ये ऐसे ही आंख से देखेगा, देखेगा कि नहीं देखेगा बताओ? तो ये इसका क्षैतिज बन गया। आगे पढ़ता हूं, जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तो उसके आंख से भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 से 60 डिग्री हो जाता है। देखो बेटा, अब ये कह रहा है कि ये भवन की तरफ आगे बढ़ता है। पहले इसका जो कोण होता है, पहले बोलो कितने डिग्री था? 30 डिग्री था। फिर चलता गया चलता गया चलता गया और थोड़ी देर बाद इसका भवन क्या उन्नयन कोण कितना हो गया है? 60। तो चलो ये नई परिस्थिति में आ गया। तो नई परिस्थिति में मान लो बच्चों ये चल करके यहाँ आ गया और ये भवन का इसका जो नया वाला उन्नयन कोण है, अब बताओ ये कितने डिग्री बन चुका है? सवाल कह रहा है कि बताओ इसने कितना चला। सवाल का कहना है कि ये बताना है आपको कि ये कितना चला है। हम मान लेते हैं बेटा ये x चला है। क्या मान लेते हैं? बोलो ठीक है, ये कितना चला है? X चला है। ठीक है, अच्छी बात है।
हम्म और ये वाली जो दूरी है बेटा, इसको हम y मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? Y मान लेते हैं। तो दो दूरी हमारे पास बन गई, एक x हो गई और एक क्या हो गई, y हो गई। अब आपको बहुत अच्छे से काम लेना है, बहुत दिमाग से काम लेना है, ठीक है ना बेटा। ये बताओ, ये टोटल लंबाई यहाँ से यहाँ तक कितनी थी? 30 मीटर। कितनी थी? जिसमें से डेढ़ मीटर का ये बच्चा है, है कि नहीं है? तो 30 मीटर में से डेढ़ मीटर ये चले गए, तो ऊपर बताओ कितने बच गए? साढ़े अट्ठाईस बचे कि नहीं बचे? तो ऊपर की ये लंबाई कितने मीटर बच गई? पक्की बात है। अब आपके पास दो, देखो आपका पूरा काम है, आपको x ज्ञात करना है, क्योंकि क्वेश्चन ने कहा है कि बताइए वो कितना दूर चल करके गया है। तो हमारा पूरा काम क्या निकालना है हमको? X। क्या निकालना है? तो आप जो है आपको पीछे लगना है केवल x के। तो अब आपके सामने यहाँ पे बताओ कितने त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं, एक की दो। तो आपको दो त्रिभुज हल करना है। पहले छोटा वाला त्रिभुज पकड़ो, ये देखो छोटा वाला त्रिभुज। तो इस पॉइंट का भी नाम कुछ ले लेते हैं हम। ये वाले पॉइंट का नाम मैं ले लेता हूं एन। क्या नाम ले लेता हूं? एन। अब हम त्रिभुज को बारी बारी हल करते हैं। पहले हम छोटा त्रिभुज लेते हैं, हम लिखेंगे समकोण त्रिभुज टी, और ये वाला पॉइंट भी हमको लेना पड़ेगा कुछ ना कुछ, क्योंकि इसका भी नाम है पी ले लो। समकोण त्रिभुज टी पी एन में, समकोण त्रिभुज टी पी एन में देखो बेटा हमको वाई निकालना है। क्या निकालना है? और दिया क्या है अपने पास में? ये चीज टी से लेके पी कितना? साढ़े अट्ठाईस। कितना दिया है? दिया है कि नहीं दिया? तो बताओ कौन सा थीटा लगाएं? सोचो सोचो। अरे लंब और आधार है ना, तो कौन सा थीटा लगेगा? हाँ तो टेन सिक्सटी, जल्दीबाजी मत करो, बिल्कुल आराम आराम से देखो। टेन सिक्सटी बराबर होता है लंब बटे आधार, लंब बटे, तो लंब इस, इस, इस वाले, इस वाले त्रिभुज का लंब कितना है? टीपी, और आधार कितना है बोलो? एनपी। बहुत आराम से टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी? हाँ टीपी का मान बोलो कितना है? यही तो गलती करते हो, 28.5, 28 पॉइंट, और एनपी कितना है? वाई, एनपी कितना है? अब आप वाई का मान यहां से निकाल लो, क्योंकि वाई हमारा काम का नहीं है। तो 28.5 बटे कितना हो गया बोलो? रूट थ्री। ये y का मान आ गया। किसका मान आ गया? Y का। अब आ जाइए बड़े वाले त्रिभुज में। अब किसमें आ जाइए? बड़े बी पी टी। नाउ त्रिभुज बी पी टी में, बोलो ठीक है। बड़ा वाला त्रिभुज कौन सा? बी पी टी में। क्या निकालना हमको? एक्स निकालना है। क्या निकालना है? एक्स। तो ये देखो ये आधार क्या बन जाएगा? बी से लेके पी, और लंब बन जाएगा टी से लेके पी। फिर से लगा दो टेन थीटा, क्या लगेगा? तो टेन थीटा बराबर होता है लंब बटे आधार। बोलो यहाँ पे थीटा कितने डिग्री है? थर्टी डिग्री। कितने डिग्री है? लंब कितना है बोलो? टीपी। लंब कितना है? मतलब वही 28.5 हाँ या ना? और आधार कौन बताएगा सही सही? गलत बोल रहे हो। X plus Y क्या है? अरे x यहाँ तक का है तो पूरा ना जाएगा यहाँ तक का x plus Y, हाँ या ना? X plus, पक्की बात। चलिए टेन थर्टी का मान कितना होता है बोलो? One upon root three equal to twenty eight point five upon x plus y. उत्तर आने वाला है, जल्दी नहीं करो। X plus Y का गुणा यहाँ कर दो तो x plus Y बराबर twenty eight point five root three होगा कि नहीं होगा? अब ये बताओ, x तो x है, y का मान निकाल रखा कि नहीं निकाल रखा? कितना निकाल रखा है? Twenty eight point five upon कितना? Equal to twenty eight point five root three, हाँ या ना? तो x को रोक लो तो twenty eight point five root three में ये वाली चीज माइनस हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? पक्का? तो यहाँ पे क्या कॉमन आ रहा है? Twenty eight point five common आया कि नहीं आया? अंदर क्या बच गया? Root three minus one upon root three. तो x equal to twenty eight point five root three root three कितना हो जाएगा बोलो? Three minus one upon root three. पक्की बात? तो x का मान ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव, ऊपर कितना बचा? तीन में से एक गए दो, बटे कितना? रूट थ्री। ये है साढ़े अट्ठाईस। क्या है ये? साढ़े अट्ठाईस का डबल छप्पन होता है तो साढ़े अट्ठाईस का संतावन होगा कि नहीं होगा भाई? होगा कि नहीं होगा? और जोड़ लो यदि जोड़ना है, दो बार जोड़ लो, देख लो, पाँच पाँच दस शून्य आ गया, आठ आठ सोलह एक सत्रह, और यहाँ पे दो दो चार एक पाँच, संतावन दशमलव जीरो, बिल्कुल सही। और अपॉन कितना? रूट, परिमेयीकरण करने के लिए रूट थ्री का गुणा ऊपर और रूट थ्री का गुणा, तो संतावन रूट थ्री ऊपर और रूट थ्री गुणे रूट थ्री कितना? थ्री, तीन एकम तीन और तीन उन्नीस का पहाड़ा पढ़ो, उन्नीस तिया संतावन, हाँ या ना? कितना बच गया? उन्नीस रूट थ्री मीटर। मतलब ये जो दूरी है दोनों के बीच की, ये कितनी है? उन्नीस रूट थ्री मीटर। चलिए चेक करें उत्तर, तो इसका उत्तर कितना आ रहा है बताइए, बिल्कुल सही है कि गलत है? उन्नीस रूट थ्री मीटर। सही उत्तर क्या है? उन्नीस रूट थ्री। चलिए नोट कर लीजिए आराम से, इसको बना लीजिए इसको। ऐसा ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, बड़े क्वेश्चन आते हैं चार मार्क्स के, ठीक है। हाँ ये है क्वेश्चन। कौन सा था क्वेश्चन नंबर छह था। चलिए नोट कर लें क्वेश्चन नंबर छह का आंसर।